हेलो बच्चों, मैं Deependra Singh आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। ये वीडियो क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए है और इस वीडियो में आप लोग प्रीवियस वीडियो में इससे पहले वाले लेक्चर में आप लोगों ने पढ़ा था exercise 2.1 बहुपद के, और इसमें आप पढ़ेंगे 2.2। तो देखो स्टार्ट करते हैं हम लोग exercise 2.2। 2.2 का आपको क्वेश्चन नंबर पहला आपको दिख रहा होगा स्क्रीन में, कह रहा है five x minus four x square plus three. पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, कह रहा है five x minus four x square plus three. इसमें कह रहा है, कह रहा है कि मान ज्ञात कीजिए जब फर्स्ट नंबर x बराबर जीरो पर, तो x बराबर जीरो पर निकालेंगे तो x बराबर जीरो पर, तो x बराबर जीरो पर निकालेंगे, इसका मतलब क्या हो गया कि इस समीकरण में आपको जहाँ जहाँ x दे रहा है वहाँ पे कितना रखना है, जीरो रखना है। तो ये रखेंगे, इसको हल करेंगे तो पाँच x की जगह पे जीरो रख देंगे, माइनस फोर एक्स की जगह पे फिर जीरो रख देंगे, जीरो का स्क्वायर प्लस के तीन, पाँच का जीरो में गुणा करेंगे जीरो, चार का जीरो में जीरो प्लस के तीन, जीरो में जीरो कोई मतलब ही महत्व ही नहीं होता है, तो क्या बचेगा तीन। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो गया थ्री। अब देखिए सेकंड में आपसे कह रहा है कितने पे, x बराबर माइनस के वन पर, तो x बराबर जब माइनस वन पर निकालेंगे तो आप कैसे सॉल्व करेंगे इसको, यहाँ पे रखेंगे x की जगह पे माइनस वन, तो सम आंसर आपका आ जाएगा फाइव, x की जगह पे रखेंगे माइनस वन तो हो जाएगा माइनस वन, फिर दे रहा है माइनस फोर, एक्स की जगह पे रख देंगे माइनस वन तो ये हो जाएगा यहाँ पे माइनस वन का स्क्वायर, प्लस दे रहा है आपको तीन तो प्लस के हो जाएगा तीन, इक्वल पाँच का माइनस वन में गुणा करेंगे तो माइनस के पाँच आ जाएगा। अब देखिए माइनस का स्क्वायर हमेशा क्या होता है, प्लस होता है, तो इसका माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, प्लस के वन, प्लस के हो जाएगा थ्री। अब देखिए माइनस के पाँच में प्लस के तीन घटाएंगे, आप सभी पहले लिख लीजिए, चार का एक में गुणा करेंगे आएगा चार प्लस तीन। हमेशा माइनस माइनस वाले जुड़ते हैं और प्लस वाला घटता है, तो ये दोनों घट जाएंगे, जब सेम चिन्ह होते हैं तो हमेशा जुड़ जाते हैं। तो माइनस के पाँच में माइनस के चार जोड़ेंगे, याद रखना ना, जब सेम चिन्ह होंगे तो जुड़ेंगे और जो चिन्ह होगा वही चिन्ह आएगा। तो माइनस के पाँच में माइनस के चार जोड़ेंगे तो आ जाएगा माइनस के नौ। चिन्ह बताया जो होगा, जैसे प्लस के तीन में प्लस के दो जोड़ेंगे या प्लस आगे ना लगाओ तो क्या आएगा, प्लस के पाँच, लेकिन माइनस के तीन में माइनस के दो करेंगे तो जुड़ेगा, लेकिन क्या आएगा, माइनस के पाँच। बात समझ में आई? ऐसे पाँच चार हो जाएंगे माइनस नौ प्लस के तीन इक्वल हो जाएगा माइनस के सिक्स, ये हो गया। इसके बाद ध्यान दीजिए आप इसके थर्ड नंबर पे, तो इसके थर्ड नंबर में आपसे कह रहा है x बराबर दो पर, तो x बराबर दो पर सॉल्व करेंगे, x की जगह पे रखेंगे दो तो हो जाएगा फाइव यहाँ पे एक्स की जगह पे दो तो हो जाएगा इंटू में two minus four into x square, तो एक्स यहाँ पे रखेंगे दो, दो का स्क्वायर प्लस के तीन, पाँच दूनी दस माइनस के दो का स्क्वायर चार, चार चौको सोलह प्लस के तीन। आपको बताया प्लस प्लस जुड़ते हैं तो ये दोनों के सेम चिन्ह जुड़ रहे हैं, दिख रहे हैं तो ये जुड़ जाएंगे, तो दस में तीन जोड़ेंगे तो कितना आएगा तेरह माइनस के सोलह। अब देखिए दोनों के अलग अलग चिन्ह है तो घटेगा, लेकिन जो बड़ी संख्या होती है उसके आगे वाला चिन्ह, सोलह बड़ा है तो सोलह के आगे माइनस है तो माइनस का चिन्ह, सोलह में तीन जाएंगे बचेगा तीन, तो इसका आंसर हो गया माइनस के तीन। देखिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन आपको इस स्क्रीन में दिख रहा है, आपसे कह रहा है पी जीरो, पी वन और पी टू पर ज्ञात करना है किसका मान, कह रहा है पी वाई बराबर, पहला दे रहा है दूसरे का पी वाई इक्वल आपको दे रहा है y square minus y plus one. आपसे कह रहा है पी जीरो, पी वन और पी टू पर मान ज्ञात करना है। तो देखो पी जीरो निकालेंगे सबसे पहले, तो जब यहाँ पे y था तो यहाँ पे जब y की जगह पे क्या दिख रहा है जीरो, तो जहाँ जहाँ y है वहाँ वहाँ क्या लिख देंगे जीरो लिख देंगे। आपको ये पी वाई दिख रहा है तो यहाँ पे y था, यहाँ पे पी जीरो हो गया तो y की जगह पे क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे रखेंगे जीरो, जीरो का स्क्वायर माइनस यहाँ जीरो, जीरो प्लस वन, जीरो का स्क्वायर क्यूब चाहे जो कुछ हो क्या आता है जीरो ही आता है, जीरो से कोई आपको मतलब नहीं होता, तो ये भी जीरो ये भी जीरो, क्या बचा वन बचा, तो इसका आंसर आ गया वन। सेकेंड नंबर की बात करते हैं, अगर सेकेंड नंबर की बात करें इसी में पी, ये तो आ गया पी जीरो का मान आपका, फिर आपसे कह रहा है पी वन, पी वन जब कह रहा है तो पी वन निकालेंगे, तो जहाँ जहाँ इसमें y था तो y की जगह पे यहाँ वन है, तो जहाँ जहाँ y है वहाँ पे वन रखेंगे, यहाँ रखेंगे वन का स्क्वायर, यहाँ रखेंगे माइनस के वन, यहाँ पे रखेंगे प्लस के वन, प्लस माइनस जीरो क्या बचेगा वन का स्क्वायर वन, तो ये आ गया पी वन का मान। पी वन का मान कितना आया आपका वन आ गया। इसके बाद आपसे कह रहा है पी टू का मान ज्ञात कीजिए, तो पी टू का मान निकालेंगे। जब टू लगाएंगे तो यहाँ पे y की जगह पे क्या लिखा है टू, तो जहाँ जहाँ y है वहाँ टू रखेंगे, तो यहाँ टू रखेंगे, टू का square minus two plus one बराबर हो जाएगा दो का स्क्वायर चार और माइनस दो दोनों के अलग अलग चिन्ह क्या होंगे घटेगा, माइनस चिन्ह बड़ा है, बड़ी वाली संख्या के आगे माइनस का चिन्ह है तो यहाँ पे कैसा चिन्ह आएगा माइनस का, दो में एक जाएंगे कितना बचेगा एक, चार में एक गया कितने बचेंगे तीन, तो ये आ गया आपका आंसर तीन। तो इस प्रकार ये पी टू का भी मान आ गया। इसी के देखिए सेकंड में, सेकंड में आपसे कह रहा है कि पी टी दे रहा है आपको और बराबर कह रहा है two plus t minus two t square plus minus plus के टू टी स्क्वायर माइनस के टी क्यूब, ये आपको दे रहा है। अब इसमें कह रहा है कि आपको टी का मान ज्ञात करना है, तो कैसे निकालेंगे, ये टू टी प्लस, टू प्लस टी। अब देखो पहले तो नीड निकालेंगे पी जीरो का मान, क्योंकि पहले तीन चीज़ें निकालनी है, आपको स्क्रीन में दिख रहा है पी जीरो, पी वन और पी टू। तो पी जीरो का जब मान निकालेंगे तो जहाँ जहाँ टी है, टी की जगह पे क्या लिखा है जीरो, तो जहाँ जहाँ टी है वहाँ क्या रखेंगे जीरो, तो ये हो जाएगा टू प्लस ये हो जाएगा जीरो, यहाँ पे रखेंगे जीरो माइनस के जीरो, जीरो से आपको कोई मतलब नहीं, क्या आ गया टू। ये हो गया किसका मान पी टी का, पी जीरो का। फिर इसके बाद आपसे कह रहा है कि पी वन का मान ज्ञात कीजिए, पी वन निकालेंगे तो अब जहाँ टी की जगह पे क्या लिखा है वन, तो जहाँ जहाँ टी है वहाँ क्या लिखेंगे वन, तो ये हो जाएगा टू, यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस यहाँ पे वन का स्क्वायर माइनस यहाँ पे वन का क्यूब, तो ये आ जाएगा दो एक तीन, और ये तो माइनस एक और प्लस एक कैंसिल हो गया, बचेगा दो प्लस वन का स्क्वायर होता है वन, वन का टू में मल्टीप्लाई करेंगे आएगा टू, दो का दो में जोड़ेंगे दो को दो में तो कितना आ जाएगा चार, तो पी टी वन का मान हो गया चार आपका। इसके बाद निकालेंगे पी टू, जब पी टू निकालेंगे तो आप क्या करेंगे, जहाँ जहाँ आपको पी टी की जगह पे क्या आ गया टू, तो यहाँ पे जहाँ जहाँ टी दिख रहा है वहाँ क्या लिखेंगे टू रखेंगे, तो हो जाएगा टू प्लस यहाँ पे रखेंगे टू प्लस टू इंटू यहाँ टी की जगह टू का स्क्वायर और माइनस यहाँ टी की जगह पे रखेंगे टू, तो टू का क्यूब, दो और दो हो जाएगा चार प्लस दो का स्क्वायर चार, चार दूनी आठ माइनस के दो का स्क्वायर दो का क्यूब आठ, माइनस आठ प्लस आठ कैंसिल, तो पी टू का जो मान आया वो आपका आ गया चार। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर इसका क्वेश्चन, थर्ड नंबर में आपसे कह रहा है पी एक्स बराबर एक्स क्यूब, पी एक्स बराबर एक्स क्यूब। तो पहले तो आप क्या करेंगे, वीडियो को इसी जगह पे रोकेंगे और इसको स्वयं से लगाने की कोशिश करेंगे, उसके बाद इसको आगे बढ़ेंगे आप लोग। तो क्या लिखेंगे सबसे पहले पी जीरो, जीरो यहाँ रखेंगे तो जीरो का क्यूब कितना हो जाएगा जीरो, पी जीरो का मान आ गया आपका जीरो। इसके बाद आप लगाएंगे किसका मान निकालेंगे, पी वन का आपसे कह रहा था, एक्स की जगह पे क्या है वन, तो यहाँ पे वन रखेंगे वन का क्यूब, और वन का क्यूब कितना होता है वन। फिर निकालेंगे किसका मान, पी टू का कह रहा था, तो अब निकालेंगे पी टू का मान। जब पी टू का निकालेंगे तो यहाँ पे एक्स की जगह पे क्या रखेंगे, एक्स की जगह पे क्या है टू, तो यहाँ पे रखेंगे टू, तो टू का क्यूब, और टू का क्यूब कितना होता है आठ, तो पी टू कितना आ गया आठ। इस प्रकार ये थर्ड नंबर हो गया। अब देखो फोर्थ नंबर की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर दूसरे के। फोर्थ में आपसे कह रहा है पी एक्स इक्वल जो है वो कह रहा है एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन है।
अब आपको इसको सॉल्व करना है, तो इसमें देखिए सबसे पहले किसको सॉल्व करेंगे, निकालेंगे पी जीरो का मान। जब पी जीरो का मान निकालेंगे तो जहाँ जहाँ एक्स मिल रहा है वो जीरो रखेंगे, तो जीरो माइनस वन और यहाँ पे जीरो प्लस वन, तो ये बचेगा माइनस के वन, ये आ जाएगा प्लस के वन। प्लस का माइनस में जब अलग अलग चिन्ह का गुणा करते हैं तो हमेशा चिन्ह माइनस का आता है। फिर से एक बार सुन लीजिए, जब विपरीत चिन्ह का या अलग अलग चिन्ह का जब हम गुणा करते हैं तो चिन्ह का एक आता है, माइनस का आता है। वन का वन में गुणा करेंगे कितना आएगा, वन आ जाएगा। क्लियर। अब करेंगे किसका मान निकालेंगे, पी टू, पी वन का। जब पी वन का निकालेंगे तो यहाँ एक्स की जगह पे रखेंगे वन, तो ये हो जाएगा वन माइनस वन, ये वन, यहाँ पे प्लस वन। वन में वन घटाएंगे जीरो बचेगा। अभी जीरो का चाहे किसी भी संख्या में गुणा करें, आपको पता है क्या आता है, जीरो आता है। जीरो का किसी भी संख्या में गुणा करें क्या आता है, जीरो आता है। इसके बाद अब निकालेंगे पी टू का मान। जब पी टू का मान निकालेंगे तो x की जगह पे क्या लिखा है, यहाँ पे पी एक्स है, x यहाँ पे इसमें क्या दे रहा है टू, तो जहाँ जहाँ x है वहाँ क्या लिखेंगे टू, तो यहाँ पे रखेंगे टू, टू माइनस वन, और यहाँ पे रखेंगे टू तो हो जाएगा two plus one. P two equal दो में एक घटाएंगे बचेगा एक, दो में एक जोड़ेंगे तीन, तीन का एक में गुणा करेंगे क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो इस प्रकार आपने क्वेश्चन नंबर सेकंड के चारों पार्ट पढ़े। तीन नंबर देखिए, क्वेश्चन तीन नंबर में कह रहा है सत्यापित कीजिए कि दिखाए गए मान निम्नलिखित स्थितियों में संगत बहुपद के शून्यक हैं। देखो इसका पहला जो आपको दे रहा है फर्स्ट पार्ट, उसमें कह रहा है पी एक्स बराबर दे रहा है थ्री एक्स प्लस वन, और आपसे कह रहा है कि x equal minus के वन बाई टू। तो ये आपको बताना है कि x बराबर माइनस के वन बाई टू इस फलन का हल है या नहीं है, इस बहुपद का हल है या नहीं है। कैसे करेंगे, दो तरीके। पहले तो क्या कीजिए कि इससे खुद आप क्या कीजिए उसका मान निकाल लीजिए। मान निकालेंगे अगर इससे x का तो लिखेंगे पी एक्स बराबर जीरो के ले लेके सॉल्व करेंगे। तो पी एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे, three x plus one equal zero. तो थ्री एक्स इक्वल क्या हो जाएगा माइनस वन, तो एक्स बराबर माइनस वन बाई टू। तो लिखेंगे अतः दिए गए बहुपद बहुपद का x equal minus के वन बाई थ्री एक हल है।
इस प्रकार सॉल्व करते हैं। या इसकी दूसरी विधि क्या है वो समझ लीजिए और दूसरे तरीके से समझते हैं। समीकरण दे रहा था आपको, बहुपद आपको दे रहा है, बहुपद दे रहा है p x equal three x plus one. इतने में आप क्या करेंगे, जो आपको बगल में x की वैल्यू दे रहा है, x की वैल्यू आपको क्या दे रहा है सवाल में, x बराबर माइनस के वन बाई थ्री, तो मैं x बराबर माइनस के वन बाई थ्री रखने पर, इसमें x बराबर माइनस के वन बाई थ्री रखेंगे, तो x बराबर जब माइनस के वन बाई थ्री रखेंगे तो पी एक्स इक्वल हो जाएगा तीन, x की जगह पे रखेंगे माइनस वन बाई थ्री और प्लस के वन, तीन से तीन कैंसिल क्योंकि ये गुणा में ये भाग में कट जाएगा, बचेगा इसमें माइनस के वन और ये बचेगा प्लस वन, और माइनस वन प्लस वन घट के क्या बना देगा, जीरो बना देगा। तो इसका जो आंसर आ जाए ये क्या है, अतः। अब इसके बाद लिखेंगे अतः, जब यदि जीरो आ रहा है तो ये हल है, अगर जीरो के अलावा कुछ आता तो हल नहीं था। तो लिखेंगे अतः x बराबर माइनस एक बटे तीन दिए गए बहुपद का हल है, दिए गए बहुपद का हल है। तो देखिए तीसरे का जो सेकंड पार्ट दे रहा है उसमें दे रहा है p x equal five x minus के पाई, और आपसे कह रहा है कि बताना है कि x बराबर पाई चार बटे पाँच दिए गए समीकरण का हल है या नहीं है। क्या करेंगे, वही x बराबर रख देंगे चार बटे पाँच रखने पर, जब रखेंगे तो पी एक्स की जगह पे चार बटे पाँच बराबर यहाँ पे पाँच, एक्स की जगह पे चार बटे पाँच माइनस पाई, पाँच से पाँच कट गया, इसका आंसर आया चार माइनस पाई। तो चार माइनस पाई जबकि आना क्या चाहिए, जीरो, तो शून्य आया नहीं, अतः x बराबर चार बटे पाँच दिए गए बहुपद का हल नहीं है, दिए गए बहुपद का हल नहीं है। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर, थर्ड नंबर में आपसे कह रहा है, कह रहा है कि पी एक्स इक्वल दे रहा है एक्स स्क्वायर माइनस के वन। अब इसमें बताना है एक्स बराबर वन और एक्स बराबर माइनस वन पर समीकरण का हल है या नहीं है, बहुपद का हल है या नहीं है। तो एक्स बराबर एक रखेंगे, ये बहुपद के शून्यक है नहीं या नहीं है। हल की जगह लिख दिए शून्यक, क्योंकि शून्यक कह रहा था। तो एक्स बराबर एक रखने पर तो x बराबर एक रखेंगे तो p into यहाँ पे वन, यहाँ पे रखेंगे वन तो वन का स्क्वायर माइनस वन, वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस वन करेंगे क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। जब जीरो आ गया तो अतः x बराबर एक बहुपद का शून्यक है, बहुपद का शून्यक है। इसके बाद देखिए इसमें अब कह रहा था यक्स बराबर दो चीज़ें दे रहा था, एक दे रहा था, दे रहा है एक और एक दे रहा है एक्स बराबर माइनस वन। तो आप क्या करेंगे, यक्स बराबर माइनस के वन रखने पर एक्स बराबर माइनस वन रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे जब माइनस वन रखेंगे तो p into minus one equal यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन का square minus one. Minus one का स्क्वायर क्या होता है, प्लस के वन होता है और माइनस के हो जाएगा वन, तो ये क्या हो जाएगा जीरो। इसका मतलब क्या हुआ कि यक्स बराबर माइनस वन भी दिए गए समी बहुपद का शून्यक है। अतः x बराबर माइनस वन दिए गए बहुपद का हल है, बहुपद का शून्यक है। ये भी इसका क्या है, शून्यक है। इसके बाद देखिए कह रहा है फोर्थ नंबर में p x equal x plus one और एक्स माइनस वन और एक्स बराबर बताना है कितने पर, माइनस वन और टू पर शून्यक है या नहीं है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले x बराबर माइनस के वन रखने पर, माइनस वन रखने पर जब ये रखेंगे तो हम लोग क्या पाएंगे कि पी एक्स की जगह पे रखेंगे माइनस वन, यहाँ पे रख देंगे माइनस वन प्लस के दे रहा था वन, यहाँ पे माइनस वन माइनस के वन, माइनस वन और प्लस वन हो जाएगा जीरो, जीरो का इसमें गुणा करेंगे तो आ जाएगा शून्य। तो p minus one का जो मान आया वो आ गया शून्य। इसके बाद देखिए फिर कह रहा था x बराबर दो पर, तो x बराबर दो रखने पर, तो x बराबर जब दो रखेंगे तो आप लोग क्या पाएंगे, x बराबर दो रखने पर आप लोग पाएंगे यहाँ पे दो रखेंगे तो हो जाएगा p into two equal, यहाँ पे टू रखेंगे तो टू प्लस वन और ये टू माइनस वन, दो एक हो गया तीन और इसका मान एक हो जाएगा तो कितना आ जाएगा तीन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा तीन आ जाएगा। जबकि इसका आंसर क्या होना चाहिए था शून्य। तो अतः इसमें लिखना भूल गए, लिखना था क्या कि x बराबर माइनस वन दिए गए बहुपद का शून्यक है, बहुपद का शून्यक है। ठीक है, इसके बाद इसमें लिखेंगे अतः x बराबर दो दिए गए बहुपद का जीरो आ नहीं रहा तो क्या होगा, बहुपद का शून्यक नहीं है, का शून्यक नहीं है।
ये हो गया इसका आंसर। इसमें कह रहा है पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, तो इसमें कह रहा है एक्स बराबर जीरो, क्या इसका दिए गए बहुपद का शून्यक है? तो आप क्या करेंगे, एक्स बराबर जीरो रखने पर, एक्स बराबर जब जीरो रखेंगे तो आप क्या पाएंगे, एक्स बराबर जीरो रखने पर पी जीरो का जो मान होगा वो बराबर हो जाएगा जीरो का स्क्वायर बराबर जीरो। तो जब जीरो आ गया तो लिखेंगे अतः एक्स बराबर जीरो दिए गए बहुपद का बहुपद का शून्यक है। पाँच के बाद देखो सिक्स, इसका छठा क्वेश्चन देखिए, सिक्स नंबर। इसमें कह रहा है आपसे कि पी एक्स इक्वल दे रहा है एल एक्स प्लस एम और एक्स बराबर माइनस के एम अपॉन एल पर ज्ञात करना है। तो एक्स बराबर माइनस के एम अपॉन एल रखने पर ये रखेंगे तो ये आ जाएगा पी, यहाँ पे हो जाएगा माइनस एम अपॉन एल, तो एल एक्स की जगह पे रखेंगे minus M upon L plus के एम, एल से L cancel, minus M plus M बराबर हो जाएगा जीरो। तो अतः एक्स बराबर माइनस एम अपॉन एल दिए गए बहुपद का शून्यक है। ये हो गया इसका आंसर। इसके बाद देखिए seven number question, seven number में आपसे कह रहा है कि P x equal three x square minus one, P x equal three x square minus one, क्या करेंगे, एक्स बराबर minus one upon root three या एक्स बराबर टू अपॉन रूट थ्री पर बताना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स बराबर minus one upon root three रखने पर जब इसको रखेंगे आप तो क्या आएगा आपका, एक्स की जगह पे रखना है तो पी इंटू एक्स की जगह पे रखेंगे minus one upon root three equal three into यहाँ पे वैल्यू रखेंगे तो माइनस के one upon root three square है स्क्वायर कर देंगे माइनस के वन, माइनस का स्क्वायर प्लस होता है, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस वन, तीन से तीन कट गया, वन माइनस वन आपका आ जाएगा जीरो। तो जब जीरो आ गया तो ये दिए गए समीकरण का क्या है, शून्यक है। तो लिखेंगे अतः x equal minus one upon root three दिए गए बहुपद का शून्यक है।
ठीक है, अब इसके बाद देखिए, अब इसके बाद आपसे कह रहा था, कह रहा था यक्स बराबर टू अपॉन रूट थ्री पर, तो अब लिखेंगे क्या कि यक्स बराबर टू अपॉन रूट थ्री रखने पर, तो यक्स बराबर टू अपॉन जब रूट थ्री रखेंगे तो पी इंटू यहाँ पे पी की जगह यक्स की जगह पे रखेंगे two upon root three equal three x square, तो एक्स यहाँ पे क्या लिखेंगे टू अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर और माइनस के वन। इसको सॉल्व करेंगे इक्वल थ्री दो का स्क्वायर चार अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस वन, तीन से तीन कट गया, चार माइनस एक बराबर आएगा तीन, तो जीरो तो आया नहीं। इसका मतलब एक्स बराबर टू अपॉन रूट थ्री दिए गए बहुपद का क्या है, शून्यक नहीं है। इसमें लिख लेंगे आप कि अतः x equal two upon root three दिए गए बहुपद का शून्यक नहीं है। ये आ गया इसका आंसर। ठीक है, अब इसके जो एक पार्ट बचा ये आप स्वयं करेंगे। ठीक, देखिए चार का फर्स्ट नंबर पी एक्स बराबर दे रहा है एक्स प्लस फाइव। ठीक है, इसमें कह रहा है चार नंबर में निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में बहुपद का शून्यक ज्ञात कीजिए। इसमें शून्यक बताना है, तो पहला ये दे रहा है, तो शून्यक ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे आप, पी एक्स इक्वल ले लेंगे जीरो के। जब पी एक्स आपने जीरो ले लिया तो इसकी जब वैल्यू रखेंगे आप, तो एक्स की जगह पे रखेंगे एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो, तो एक्स बराबर हो गया माइनस पाँच, यही माइनस पाँच क्या है इसका शून्यक है, तो इसका ये आंसर हो गया। इसके बाद देखिए इसका सेकेंड नंबर क्वेश्चन, इसका सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है P x equal x minus पाँच। अब इसमें इसका शून्यक निकालना है, तो निकालेंगे क्या करेंगे, पी एक्स इक्वल ले लेंगे जीरो, तो एक्स माइनस पाँच इक्वल जीरो, एक्स इक्वल क्या करते हैं माइनस के पाँच आ जाएगा। जीरो क्यों रख रहे हैं, तो इसके पहले आपने देखा कि शून्यक रखने पर उसका मान क्या हो रहा था, जीरो हो रहा था, अर्थात शून्यक तभी इसका निकल सकता है जब इसका मान क्या होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए। थर्ड नंबर देखिए इसका, आपसे कह रहा है P x equal to x plus five, तो क्या करेंगे P x equal zero, P x की जगह पे रखेंगे two x plus five equal zero के, टू एक्स इक्वल हो जाएगा फाइव इस तरफ जाएगा माइनस के फाइव, तो x equal five upon two, ये हो गया इसका आंसर माइनस के फाइव अपॉन टू, या इसका क्या है शून्यक है। थर्ड के बाद फोर्थ नंबर देखिए, फोर्थ में कह रहा है P x equal Three x minus two ये दे रहा है। अब क्या करेंगे, इसका शून्यक निकालेंगे, पी एक्स इक्वल हो जाएगा जीरो के, पी एक्स की वैल्यू रखेंगे three x minus two equal zero के, थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा टू के, x equal two upon three के, ये हो गया। तो ये इसका शून्यक आ गया। इसके बाद देखिए fifth number question, fifth number question में कह रहा है P x equal three x. अब देखिए तो पी एक्स इक्वल लेंगे जीरो, अर्थात थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा जीरो के, तो एक्स इक्वल हो जाएगा जीरो बाई थ्री, और जब थ्री में किसी का भाग देते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है, तो जीरो हो गया इसका आंसर। इसके बाद ध्यान दीजिए V I six number, six number में कह रहा है P x equal a x, equal a x है। क्या करेंगे इसको पी एक्स इक्वल जीरो लेंगे, तो पी एक्स या ए एक्स, तो ए एक्स इक्वल जीरो हो जाएगा, तो एक्स इक्वल कितना हो जाएगा जीरो अपॉन ए के, तो एक्स इक्वल जब जीरो में किसी का भाग देते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है। तो ये हो गया छः नंबर क्वेश्चन। अब देखिए सात number question number seven, seven number question में आपसे कह रहा है कि पी एक्स इक्वल दे रहा है C x plus D, plus D दे रहा है। क्या करेंगे इसका शून्यक निकालने के लिए पी एक्स इक्वल लेंगे जीरो के, जब पी एक्स जीरो लेंगे तो पी एक्स ही दे रहा है C x plus D equal zero के, तो सी एक्स इक्वल क्या हो जाएगा माइनस के डी के, तो एक्स इक्वल क्या आ जाएगा माइनस डी अपॉन सी। ये इस क्वेश्चन का आंसर है, x equal minus D upon C इसका आंसर हो गया।